डिक्टेशन गति 140 शब्द प्रति मिनट स्टार्ट। माननीय उपाध्यक्ष महोदय, राजस्थान, गुजरात, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, पश्चिमी बंगाल, उड़ीसा आदि राज्यों के अंदर वर्षा के अभाव में घोर सूखे की स्थिति पैदा हो गई है और दुर्भिक्ष और भयावह अकाल की स्थिति अत्यंत क्षोभजनक स्थिति में पहुंच चुकी है। इसी संदर्भ में मैं आपका कार्य मंत्रणा समिति का तथा माननीय प्रधानमंत्री जी का हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने संवेदनशीलता का परिचय देते हुए इसे राष्ट्रीय आपदा व सूखे के कारण देश के विभिन्न भागों में जो स्थिति उत्पन्न हुई है उस स्थिति के दर्द को समझकर हाउस के अंदर हमें चर्चा करने का, विचार विमर्श करने का समय प्रदान किया है और इसके बाद में मदद के लिए कदम आगे बढ़ाने का निर्णय किया है। इसके लिए मैं आपके माध्यम से उन सब के प्रति हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं। और भी प्रसन्नता का विषय है कि कल माननीय प्रधानमंत्री जी ने राष्ट्र के नाम दूरदर्शन और आकाशवाणी के ऊपर सारे देशवासियों के नाम से एक अपील जारी की है कि देश के अंदर चाहे राजस्थान हो, चाहे गुजरात हो, चाहे कर्नाटक हो, चाहे मध्य प्रदेश हो, चाहे पश्चिमी बंगाल हो, चाहे उड़ीसा हो, चाहे आंध्र प्रदेश हो, जहां पर भी सूखे की स्थिति पैदा हुई है वह इतनी भयावह है कि उसे एक प्रकार से राष्ट्रीय आपदा मानकर जिस प्रकार से उड़ीसा में चक्रवात के समय सारे देश के निवासियों ने उदारतापूर्वक मुक्त हस्त से सहयोग किया था और उसमें सारे समाज के लोगों ने हाथ बटाया था और जिस प्रकार कारगिल में ऑपरेशन विजय के नाम पर प्रधानमंत्री की अपील पर सारे राष्ट्र ने राष्ट्रीय रक्षा कोष के लिए सहायता प्रदान की थी, उसी प्रकार से प्रधानमंत्री जी ने अपील की है कि नेशनल कैलेमिटी फंड या प्रधानमंत्री सहायता कोष के लिए मदद दी जाए। यह भी सरकार की संवेदनशीलता का परिचायक है। इसके लिए मैं आपके माध्यम से उनका और सरकार का आभार व्यक्त करता हूं। मैं राजस्थान की ओर से विशेष रूप से ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। वैसे तो अकाल की स्थिति देश के किसी भी राज्य में हो, हमें अनुभूति होनी चाहिए। जैसे शरीर में एक अंगूठे में अगर कांटा चुभता है तो दर्द सारे शरीर में होता है। हाथ या नहीं कहता कि केवल अंगूठे की चुभन है, या आंख या नहीं कहती कि यह अंगूठे का दर्द है। यह संवेदनशीलता सारे शरीर को अनुभव होती है। जब दर्द होता है अंगूठे में तो हाथ वहां बार-बार जाता है। आंख उस कांटे को देखकर कहती है कि इसे निकालो, और जब वह कांटा निकल जाता है तो पूरे शरीर को आराम मिलता है। उसी तरह देश में कहीं भी पड़ने वाली प्राकृतिक विपदा में सभी देशवासियों को हाथ बटाना चाहिए। सभापति महोदय, राजस्थान में अकाल की बड़ी भयावह स्थिति है। राजस्थान में लगातार तीसरे वर्ष अकाल की स्थिति पैदा हो रही है। पिछले साल और उसके पहले के साल कम वर्षा हुई थी, इस बार तो वर्षा हुई ही नहीं, जिसकी वजह से खरीफ और रबी की फसल बर्बाद हो गई। वर्षा नहीं हुई तो फसल नहीं हुई, फसल नहीं हुई तो किसानों की आर्थिक स्थिति दयनीय हो गई। गांवों की अर्थव्यवस्था पर बहुत दुष्प्रभाव पड़ा। इस कारण जानवरों के लिए चारा नहीं हुआ। इस वजह से मवेशियों को पालना मुश्किल हो गया है। गांवों में कुएं, हैंडपंप, तालाब, बावड़ियां आदि सब सूख गए हैं। जहां कहीं पहले का थोड़ा सा पानी था और पानी नहीं आने के कारण वह भी सूख गया है। भूजल का स्तर बहुत नीचे हो गया है क्योंकि उसका काफ़ी मात्रा में दोहन कर लिया गया है। इससे पेयजल संकट गंभीर रूप से उत्पन्न हो गया है। मैं इस संबंध में कुछ आंकड़ों की तरफ सरकार का ध्यान आकर्षित करूंगा। देश के कुल क्षेत्रफल का 10.7% क्षेत्र राजस्थान के अंदर आता है, परंतु देश के कुल जल संसाधन की तुलना में कुल 1 या 2% जल संसाधन ही वहां उपलब्ध हैं। यह महत्वपूर्ण बात है। देश के कई राज्यों में जल संसाधन प्रचुर मात्रा में हैं, लेकिन राजस्थान में प्राकृतिक स्थिति, भौगोलिक स्थिति विशेष बनी हुई है। इसके लिए उसको विशेष संवेदनशील राज्यों की श्रेणी में माना जाना चाहिए। वहाँ अधिकांश भाग थार का रेगिस्तान है, अरावली का पहाड़ी क्षेत्र है, वनों का अभाव है, इसलिए वर्षा बहुत कम होती है। हर दूसरे या तीसरे साल अकाल पड़ता रहता है। स्टॉप।